नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका सितारों की चाल में। मैं हूं आपके साथ अमित शर्मा। इस कार्यक्रम में हम आपको बताएंगे कैसा बीतेगा आपका आज का दिन और जानेंगे आज के विषय के बारे में। और मेरे साथ इस समय भोपाल से जुड़ चुके हैं ज्योतिषाचार्य पंडित अरविंद तिवारी जी। पंडित जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर इस कार्यक्रम में। तो चलिए इस कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि आज का पंचांग क्या कहता है। पंडित जी, क्या है आज का पंचांग और ग्रह गोचर?
बिल्कुल, INH 24/7 के सभी दर्शकों को मेरा बहुत बहुत नमस्कार और जो भी दर्शक मुझे विभिन्न प्लेटफॉर्म पे देख पा रहे हैं उन सभी को भी मेरा बहुत बहुत नमस्कार। बिल्कुल हम शुरुआत करते हैं आज के पंचांग को लेकर। आज का पंचांग कुछ इस प्रकार से बनता है। 10 अगस्त 2022 दिन बुधवार, आज श्रावण मास की शुक्ल पक्ष की आज श्रावण मास की शुक्ल पक्ष की आज चतुर्दशी त्रयोदशी तिथि है और विक्रम संवत दो हजार उन्यासी वर्तमान में चल रहा है। शक संवत 1944 है। आज का जो राहु काल रहेगा वो कुछ इस प्रकार से रहेगा। 12 बजे से 1:30 बजे के बीच में आज का राहु काल रहेगा। आज की जो ग्रहों की स्थितियां हैं वो कुछ इस प्रकार से बनती हैं। सूर्य इस समय कर्क राशि में है, चंद्रमा इस समय धनु से निकलकर आज दोपहर बाद वो मकर राशि में पहुंच जाएंगे। वहीं मंगल, जो कि आज का हमारा विषय है, मंगल ग्रह का गोचर होगा। मंगल पहुंचेंगे आज वृषभ राशि में। वहीं बुध ग्रह इस समय सिंह राशि में गोचररत हैं। वहीं गुरु इस समय वर्तमान में मकर राशि में, गुरु वर्तमान में मीन राशि में वक्री गति से गोचररत हैं। वहीं शुक्र इस समय कर्क राशि में है, शनि मकर राशि में वक्री गति से भ्रमण कर रहे हैं, राहु मेष राशि में है और केतु तुला राशि में रहेंगे। तो ये था आज का ग्रह गोचर और पंचांग।
बिल्कुल, और हम दर्शकों को बता दें कि हमारी फोन लाइंस खुल चुकी हैं। किसी भी समस्या का ज्योतिषीय समाधान आप चाहते हैं, ज्योतिषीय परामर्श लेना चाहते हैं इस कार्यक्रम के दौरान आप पंडित जी से, तो स्क्रीन पर लगातार इस कार्यक्रम के दौरान हमारे नंबर्स फ्लैश होते रहेंगे जिन पर आप फोन कर सकते हैं और हमसे जुड़कर पंडित जी से अपना प्रश्न आप पूछ सकते हैं। बढ़ते हैं आज के विषय की ओर। आज हम बात करने जा रहे हैं कि मंगल का वृषभ राशि में जो प्रवेश होने जा रहा है ये किस तरह का प्रभाव देश, दुनिया और विभिन्न राशियों पर देगा। पंडित जी, मंगल एक बहुत ही अहम ग्रह माना जाता है ज्योतिष शास्त्र में। वृषभ राशि में इस ग्रह का प्रवेश कब होने जा रहा है?
बिल्कुल, देखिए मंगल जैसा हम सभी जानते हैं कि ग्रहों का सेनापति ग्रह जिसको माना जाता है, ज्योतिष शास्त्र में मंगल की भूमिका सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। देखिए मंगल मेष और वृश्चिक राशि का स्वामी ग्रह माना जाता है। मंगल ग्रह की शुभ स्थिति यदि किसी जातक की कुंडली में होती है तो बेहद लाभकारी होती है, यदि वो अशुभ स्थिति में बैठा हो तो बहुत तंग करता है। देखिए वर्तमान में मंगल का जो गोचर था, पहले वो मेष राशि में बैठा हुआ था राहु के साथ युति बनाकर। राहु के साथ जब भी मंगल बैठता है तो ज्योतिष में जो सबसे खराब योग जिसको हम कहते हैं अंगारक योग बनाता है। अंगारक योग का मतलब होता है कि जिस राशि में बैठा हो और जिस राशि से मंगल की दृष्टि चौथी, आठवीं या खासतौर से सातवीं पड़ रही हो तो उस राशि और उस राशि वाले जातकों को वो बेहद तंग सबसे ज्यादा करता है, बहुत ज्यादा परेशान करता है। कुल मिलाकर ये माना जा सकता था कि मंगल, चूंकि मंगल स्वयं की राशि मेष में बैठा था, इसलिए एक प्रकार से वो मेष राशि वाले जातकों के लिए शुभ फलकारी था और बाकी राशि वाले जातकों के लिए उतना शुभ फल वो नहीं दे रहा था। परंतु आज 10 अगस्त को वह शुक्र की राशि यानी वृषभ राशि में प्रवेश करने जा रहा है। मंगल जब भी शुक्र की राशि में प्रवेश करता है या शुक्र के साथ गोचर करता है तो भी उसकी स्थिति बहुत बेहतर नहीं मानी जाती। आप ऐसे समझ लीजिए कि जब भी मंगल शुक्र की राशि में रहेगा तो अग्नि जल रही है और उसमें आप पेट्रोल या डीजल या मिट्टी का तेल डाल दो तो वो अग्नि और भभक सी जाती है। तो ऐसी परिस्थितियां कमोबेश मंगल लेकर आने वाला है। तो उसके चलते जो है परिस्थितियां थोड़ी सी बहुत बेहतर नहीं रहेंगी। लेकिन मंगल के बारे में मूलतः आप जान लीजिए, मंगल जिस राशि में प्रवेश करता है उस राशि वाले जातकों को हमेशा तनाव देता है। शनि जिस प्रकार से अपने आजू बाजू वाली राशियों को प्रभावित करता है, अपने से सप्तम भाव या तीसरे भाव या दसवें भाव को देखता है, मंगल को कुछ विशेष दृष्टियां प्राप्त हैं। कौन कौन सी हैं दो विशेष दृष्टियां, ये हमारे दर्शकों को जानना बेहद आवश्यक है। दो दृष्टियां हैं जो मंगल को सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण दृष्टियां मानी जाती हैं, वो दृष्टियां हैं चौथी और आठवीं। यानी मंगल वृषभ राशि में बैठेगा तो अपनी चौथी दृष्टि से यानी सिंह राशि को देखेगा। मंगल की जो आठवीं दृष्टि है वो है धनु राशि पर, यानी आठवीं दृष्टि से वो देखेगा धनु को। तो आने वाले दिनों में मंगल वृषभ राशि के साथ साथ जिन दो और राशियों को तंग करेगा उनमें एक सिंह राशि है और दूसरी धनु राशि है। ये दोनों ही राशियां मंगल की मित्र राशि हैं, क्योंकि सूर्य मंगल की मित्र राशि का स्वामी है, यानी जिस सिंह राशि जिसका स्वामी सूर्य होता है, ठीक उसी प्रकार मंगल गुरु का भी मित्र होता है। तो धनु राशि जो कि गुरु के स्वामित्व की राशि है आ, उसको भी मंगल तंग करेगा। तो आने वाले दिनों में मंगल जो है इन दो राशियों को सबसे ज्यादा तंग करने वाला है। वृषभ को तो वो तंग करेगा ही करेगा। लेकिन अब भारतवर्ष के ऊपर थोड़ा सा हम देखें, मैं आगे चल के एक एक अच्छा।
बिल्कुल जी पंडित जी, भारतवर्ष की हम बात करेंगे। इस वक्त एक दर्शक हमारे साथ जुड़ चुकी हैं, ज्योति जुड़ी है महाराष्ट्र से। ज्योति जी, बहुत स्वागत है आपका सितारों की चाल में। जिनके विषय भी आपका प्रश्न है, उनके जन्म की पूरी तिथि, समय और स्थान बताएं, फिर आपका प्रश्न करें। जी।
मे, मेरा बच्चा है उसका जन्म है अठारह मार्च दो हज़ार। उस रा, रात में सात बज के पैंतालीस मिनट पे
जी। जन्म जी, जन्म का स्थान?
चंद्रपुर डिस्ट्रिक्ट चिमू नागपुर ज़िले में हुआ नागपुर में हुआ जन्म।
जी, क्या जानना चाहते हैं इनके विषय में, प्रश्न करें।
गवर्नमेंट सर्विस है क्या इनको?
जी पंडित जी।
जन्म जन्म स्थान नागपुर।
जी
बिल्कुल, मैंने नागपुर का ही जन्म लिया है और आपने कहा था चंद्रपुर महाराष्ट्र, तो सबका लेटीट्यूड और लॉन्गिट्यूड लगभग आसपास ही आता है। ज्योति जी, <coughs> आपके बेटे की कुंडली कुछ इस प्रकार से बनती है, कन्या लग्न और <coughs> सिंह राशि के जातक हैं आपके चिरंजीव। इनका जन्म नक्षत्र जो है वो पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र के पहले चरण में इनका जन्म हुआ है। अष्टम भाव में मंगल बैठा हुआ है शनि और बृहस्पति के साथ, देखिए। और दूसरा जो सरकारी नौकरी के भाव का स्वामी ग्रह है बुध, वो शुक्र के साथ छठे भाव में है। बारहवें भाव का चंद्रमा भी ठीक नहीं है, इसलिए मैं बहुत विनम्रता से ज्योति जी सलाह दूंगा कि आप अपने चिरंजीव को निजी क्षेत्र की ओर अग्रसर करें, यानी वो निजी क्षेत्र में ही प्रयास करें। और व्यापार व्यवसाय ज्योति जी आप बिल्कुल भी मत कराइएगा, क्योंकि इनका मूड स्विंग होता है। मूड स्विंग का मतलब होता है कि पल में तोला पल में माशा, यानी अभी एक बात करेंगे फिर थोड़ी देर बाद दूसरी बात करेंगे। और दूसरी सबसे महत्वपूर्ण चीज, थोड़ा सा गुस्सा इनको ज्यादा आता है, चित्त में एकाग्रता की बहुत ज्यादा कमी है। एक उपाय में आपने पूछा है तो मैं जरूर बताऊंगा। आप इनको एक पन्ना रत्न जरूर पहनाइए जिसका वजन लगभग 16 रत्ती से ज्यादा का हो, क्योंकि बुध बेहद कमजोर स्थिति में छठे भाव में पड़ा हुआ है। सीधे हाथ की सबसे छोटी उंगली में ज्योति जी आप इनको पहना दीजिए, इससे मुझे लगता है कि काफी लाभ की स्थिति अवश्य प्राप्त होगी।
बिल्कुल, हमारे साथ एक और दर्शक जुड़ चुके हैं इंदौर से, उषा। उषा जी, बहुत स्वागत है आपका सितारों की चाल में। जन्म की पूरी तिथि, समय और स्थान बताएं, फिर आपका प्रश्न करें।
जी इकतीस बारह सेवेंटी एट
जी। इकतीस बारह
सेवेंटी एट और जन्म समय बज के दस मिनट।
आपकी आवाज स्पष्ट नहीं मिल पा रही उषा जी, निवेदन एक बार फिर से दोहरा दें, जन्म की पूरी तारीख क्या है?
इक्कीस दिसंबर
जी।
सेवेंटी एट।
78, अच्छा जी, 78 जी।
हाँ उज्जैन, स्थान उज्जैन है और जन्म समय बारह बारह बज के दस मिनट।
जी। बारह बज के दस मिनट दोपहर का जन्म है।
जी जी दोपहर।
जी, और जन्म स्थान उज्जैन है।
जी।
जी, प्रश्न करें।
जी हाँ। अ, मेरे बेटे का एक तो तलाक का केस चल रहा है तो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में है, जिद्दी है, परेशान रहता है, रात रात भर सो नहीं पाता है।
जी।
तो ये तलाक होगा या रुकेगा? एक बेटा भी है उसका, बेटे के लिए भी बहुत चिंतित है वो, बेटा आएगा या क्या होगा उसका, समझ में नहीं आ रहा है।
जी। जी पंडित जी।
उषा जी, मैं बहुत विनम्रता से आपके बेटे की जो कुंडली है वो कुछ इस प्रकार से बनती है। मीन लग्न और मकर राशि की कुंडली है उषा जी। इनका जन्म नक्षत्र है उत्तराषाढ़ा नक्षत्र के तीसरे चरण का। जहाँ तक प्रश्न है, आपने बताया कि आपके बेटे का तलाक का मामला चल रहा है, तो मैं बहुत विनम्रता से ये कहूँगा कि इनको तलाक लेने से बचना चाहिए, क्योंकि इनका जिससे भी विवाह होगा ठीक वैसी ही इनको धर्म पत्नी प्राप्त होगी, इसलिए बेहतर है कि अपनी पत्नी से ये समझौता कर लें। जहाँ तक प्रश्न है तलाक का मामला कब तक चलेगा, तो ये अ, मुझे लगता है कि 13 जुलाई 2023 यानी अगले साल तक चलेगा। उसके बाद जैसे ही बृहस्पति में शुक्र आएगा उसके बाद ये स्वयं समझौता करेंगे या इनकी पत्नी इनसे समझौता कर लेगी। जब समझौता कर लेगी तो आप सोचिए कि जो बेटा है और बहू है वो दोनों ही घर आ जाएंगे। मैं बहुत विनम्रता से आपको सलाह दूंगा कि आप अपने बेटे को समझाएं, तलाक लेना किसी भी प्रकार से जीवन में ठीक नहीं माना जा सकता। पति और पत्नी के बीच में अनबन या झगड़े होते रहते हैं और प्यार से एक दूसरे के साथ रहें वही सबसे बेहतर है। आपने कहा रात रात भर नींद नहीं आती है, मैं एक उपाय बता देता हूँ, इससे उनको नींद भी आएगी और मन भी शांत रहेगा। उपाय कुछ इस प्रकार से है, गोमेद रत्न जिसका वजन लगभग 18 रत्ती का हो, गोमेद। गोमेद चूंकि राहु और शनि के लिए है और आपके चिरंजीव को यानी आपके पुत्र को राहु और शनि दोनों ही तंग कर रहे हैं, तो मेरा मानना है कि आप ये दोनों रत्न आप पहना, एक रत्न आप पहना दीजिए। सीधे हाथ की मध्यमा उंगली में चांदी में जड़वा कर गोमेद रत्न शनिवार को शाम से सा, सा, शाम को सात से साढ़े सात के बीच में आप इनको पहना दीजिए, इससे उनको निसंदेह लाभ की प्राप्ति होगी।
बिल्कुल, वहीं दर्शक निजी परामर्श भी पंडित जी से ले सकते हैं, उनके नंबर हम लगातार स्क्रीन पर फ्लैश कर रहे हैं। अगले दर्शक हमारे साथ जुड़ चुके हैं झारखंड से आनंद, हमारे नियमित दर्शक भी है पंडित जी, एक बार फिर से इन्होंने कॉल किया है। आनंद जी बहुत स्वागत है आपका सितारों की चाल में। आज जन्म की पूरी तिथि, समय और स्थान बता दें।
नमस्कार, हम जॉब लिए अप्लाई किए हैं।
आपकी आवाज स्पष्ट नहीं मिल पा रही आनंद जी।
जॉब के लिए अप्लाई किए हैं सरकारी नौकरी के लिए।
जी जी जी, आपके जन्म की तिथि बता दें पहले।
तो तेईस बारह नाइनटी एटी सेवन
तेईस बारह उन्नीस सौ सत्तासी। जी, जन्म का समय?
रात्रि एक पैंतालीस देवघर झारखंड।
रात्रि एक पैंतालीस, देवघर झारखंड। जी, आपने नौकरी के लिए अप्लाई किया है और उसके विषय में आप जानना चाहते हैं।
हाँ।
जी पंडित जी।
चलिए आनंद जी, बहुत सुंदर जगह से फोन करते हैं। भगवान भोलेनाथ बाबा बैद्यनाथ धाम से हम हमारे पास फोन आता है, बहुत प्रसन्नता की बात है। आनंद भाई, आपने जो नौकरी के लिए अप्लाई किया है, यदि आपकी नौकरी का जो भी कार्य है, यानी जैसे परीक्षा है या इंटरव्यू है, यदि 29 अक्टूबर के बाद यदि आप देने जा रहे हैं तो निसंदेह आपको सफलता प्राप्त हो सकती है, क्योंकि 29 अक्टूबर तक राहु आपको तंग करेगा। मैंने आपको पहले भी बताया है, एक बार पुनः दोहराता हूं, आपको एक गोमेद रत्न पहनने की बहुत आवश्यकता है, क्योंकि राहु आपको बहुत ज्यादा तंग करता है आनंद जी। इसके कारण इरिटेशन यानी बेचैनी, घबराहट और कई मामलों में बहुत सारी परेशानियां उत्पन्न होती हैं, जिसके चलते आप परेशान भी काफी बने रहते हैं। तो मेरा मानना है आनंद जी कि आप एक गोमेद रत्न जरूर पहने जिसका वजन लगभग 18 रत्ती का हो, सीधे हाथ की मध्यमा उंगली में चांदी में जड़वा कर पहने और एक मोती पहने, क्योंकि शासकीय क्षेत्र में या किसी भी क्षेत्र में नौकरी पाने के लिए आपको आपकी कुंडली में चंद्रमा को मजबूत करना बेहद जरूरी है। तो 28 रत्ती का मोती यदि आप सीधे हाथ की सबसे छोटी उंगली में आनंद जी पहनेंगे। इसके अलावा मैंने आपको एक बार और कहा था, पितृदोष आपकी कुंडली में है, तो देवघर के पास में गया, गया नामक तीर्थ है और अभी पितृपक्ष 10 सितंबर से प्रारंभ हो रहा है, जिसको हम लोग कनागत कहते हैं। तो आप कनागतों में वहां पर जाएं, अपनी कुंडली के पितृदोष को दूर करें। मुझे लगता है आनंद जी इससे आपको जरूर राहत मिलेगी।
बिल्कुल, वही पंडित जी से निजी परामर्श भी दर्शक ले सकते हैं, उनके नंबर हम लगातार स्क्रीन पर फ्लैश कर रहे हैं। पंडित जी, अगली दर्शक हमारे साथ जुड़ चुकी है पंजाब से निशा। निशा जी, बहुत स्वागत है आपका सितारों की चाल में। जन्म की पूरी तिथि, समय और स्थान बताएं, फिर आपका प्रश्न करें। जी
नमस्कार पंडित जी।
जी
नमस्कार जी।
पंडित जी मेरी डेट ऑफ बर्थ है चार तारीख
जी,
चौथा महीना चार अप्रैल 1981।
चार अप्रैल जी जी उन्नीस सौ इक्यासी। जी, जन्म का समय?
हाँ जी, रात का आठ बज के पाँच मिनट।
जी, जन्म स्थान?
हंडियाया।
जी, प्रश्न करें।
मैं पूछना चाहती हूँ मेरे भी आगे लाइफ में।
जी
किस तरह रहेगी मेरी लाइफ?
भविष्य को लेकर के चिंतित हैं, इस, इस विषय में इनका प्रश्न है।
हाँ।
जी पंडित जी।
चलिए निशा जी, पंजाब से आप आ, बात कर रही हैं, बहुत प्रसन्नता की बात है। आपकी कुंडली जो बनती है वो तुला लग्न मीन राशि की है निशा जी। आपका जन्म नक्षत्र रेवती नक्षत्र के पहले चरण में हुआ है। वर्तमान में जो आपके ऊपर महादशा चल रही है वो शुक्र की महादशा है, जो कि 2003 से प्रारंभ हुई और इसका समापन होगा 11 नवंबर 2023 को। आपने पूछा भविष्य कैसा है, देखिए अभी तो ठीक चल रहा है, लेकिन जनवरी के बाद आप एक बार पुनः शनि की साढ़े साती में आएंगी और शनि आपकी मूल कुंडली में निशा जी वक्री होकर बैठा हुआ है। छठे भाव में पांच ग्रह बैठे हुए हैं निशा जी, जो कि ठीक नहीं है, जिनमें बुध है, हालांकि शुक्र उच्च का था लेकिन वो अस्त होकर पड़ा हुआ था, वहीं पर मंगल है और सूर्य है और चंद्रमा है। परिस्थितियां थोड़ी सी ठीक नहीं है, लेकिन मैं आपको दो उपाय बताता हूं निशा जी, जिससे आपको आने वाले दिनों में ठीक लगने लगेगा। दो उपाय इस प्रकार से बनते हैं निशा जी। उपाय हैं, एक तो गोमेद रत्न आप जरूर पहन लीजिए, चूंकि सिलोनी गोमेद आप पहनेंगी तो मुझे लगता है कि राहु और शनि से वो आपको थोड़ी निजात जरूर दिलाएगा। दूसरा, आपको एक पन्ना रत्न जरूर पहनना चाहिए जो कि आपका भाग्येश है। यदि आप ये दोनों रत्न नहीं पहन पाए तो आप शनि महाराज की पूजा अर्चना करिए और भगवान गणपति को नियमित रूप से दूर्वा चढ़ाइए और उनको लड्डू का भोग लगाइए। मुझे लगता है इससे भी निशा जी आपको राहत अवश्य प्राप्त होगी।
बिल्कुल, तो इन उपायों को आप कर सकते हैं और निश्चित तौर पर आपको निशा जी राहत मिल सकती है, लाभ मिल सकता है। वहीं पंडित जी से निजी परामर्श भी दर्शक ले सकते हैं, उनके नंबर हम लगातार स्क्रीन पर फ्लैश कर रहे हैं। हम लौटते हैं फिर से विषय की ओर। जिस तरह से आज हम मंगल के प्रभाव को लेकर के चर्चा कर रहे हैं, जिस तरह से उसका राशि में प्रवेश होने जा रहा है, और पंडित जी आप हमें बता रहे थे कि देश, दुनिया और विभिन्न राशियों पर इसका क्या असर देखने को मिलेगा। जी
देखिए, सबसे पहले तो भारतवर्ष की बात कर लेते हैं। <clears throat> भारतवर्ष की जो कुंडली है वो वृषभ लग्न और कर्क राशि की कुंडली है। कर्क राशि से मंगल का जो गोचर है वो एकादश भाव में है। एकादश भाव का मंगल भारत के पराक्रम को कई गुना बढ़ा देगा। जो अभी थोड़ी सी परेशानी चल रही थी भारत में, वो परेशानी मुझे लगता है कि दूर होगी, क्योंकि लग्न में प्रवेश करेगा तब भी भारत के पराक्रम को बढ़ाएगा। हालांकि आम जनता को थोड़ा सा तंग करेगा, महंगाई बढ़ सकती है, क्योंकि वृषभ राशि में मंगल का प्रवेश हुआ है, तो इसके चलते पेट्रोल और डीजल के भाव में आने वाले दिनों में आपको बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। खाद्य तेल अभी तो स्थिर चल रहे हैं, लेकिन आने वाले दिनों में खाद्य तेल है उसमें भी वो बढ़ोतरी अवश्य करेगा। दूसरा, मंगल जो इलेक्ट्रॉनिक्स के आइटम्स हैं, खासतौर से बाकी चीजें हैं, उनको भी लेकर उनमें भी तेजी लेकर कहीं ना कहीं आ सकता है। मंगल को एक प्रकार से हम सेनापति यानी युद्ध का स्वामी मानते हैं। तो भारतवर्ष की कुंडली में चूंकि राशि से एकादश भाव में है और लग्न में प्रवेश कर रहा है, तो आप ये मानकर चलिए कि कहीं ना कहीं अष्टम भाव को वो देखेगा और अष्टम भाव को देखने के चलते भारत के पड़ोस में या पड़ोसी देशों से भारत का तनाव कई गुना बढ़ सकता है। खासतौर से पाकिस्तान, चीन, बांग्लादेश, श्रीलंका से भी संबंध जो अभी श्रीलंका की भारत मदद कर रहा है, उसमें भी मदद में कुछ ना कुछ कमी आने की संभावनाएँ बनती हैं। इसके अलावा मंगल चूँकि देश दुनिया पर उसका असर पड़ेगा, देखिए आप यूक्रेन और रशिया का जो युद्ध है वो और तेज हो जाएगा। उसके चलते आप वैसे ही खाद्यान्न को लेकर देश और दुनिया में परेशानियाँ बढ़ी हुई हैं, इनमें और परेशानियाँ बढ़ सकती हैं। वहीं भारत के पड़ोस में एक और देश है चीन और ताइवान, जिसके बीच में मंगल के इस वृषभ राशि में प्रवेश करने से और परेशानियाँ बढ़ सकती हैं, क्योंकि ताइवान तुला राशि का देश है। तुला राशि से मंगल अष्टम भाव में है, तो चाइना कहीं ना कहीं ताइवान पर आक्रमण तो नहीं करेगा, लेकिन चाइना को इतना तंग करेगा, युद्ध की परिस्थितियों को वो लगातार निर्मित करता रहेगा। तो जिसके चलते देश दुनिया में आने वाले दिनों में जैसे यूक्रेन और रूस के बीच का संकट है, वैसे ही चीन और ताइवान के बीच का संकट और गहरा सकता है। इसके अलावा कुछ और जगह मंगल की परिस्थिति और तेजी से बढ़ेगी। खास तौर से आप देखेंगे साउथ चाइना सी, दक्षिण चीन सागर है, वहां के भी कुछ देश हैं जिसमें जापान है, कोरिया है, और दक्षिण कोरिया और उत्तर कोरिया के बीच में भी कुछ ना कुछ युद्ध जैसी परिस्थितियां बढ़ेंगी। मंगल का वृषभ राशि में प्रवेश के चलते एक और परेशानी बढ़ सकती है। देश में एक बार कोरोना के केसेस और तेजी से बढ़ेंगे। जब तक मंगल इस राशि में भ्रमण करेगा, देश में कोरोना के केसेस, चूंकि चौथे, अपनी चौथी दृष्टि से जनता के भाव यानी सिंह राशि को देख रहा है, तो स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां देश में और बढ़ सकती हैं।
बिल्कुल पंडित जी, हम कार्यक्रम के अंतिम चरण में पहुंच चुके हैं, समय की बाध्यता है, इसलिए हम बढ़ जाएंगे दैनिक राशिफल की ओर। शुरुआत कर लेंगे मेष राशि के जातकों के साथ। जी
बिल्कुल, मैं आपको बताना चाहूंगा मेष राशि वाले जातकों का दिन आज बेहद शानदार है। क्योंकि चंद्रमा आज दोपहर के बाद आपकी राशि से दशम भाव में प्रवेश कर रहा है, तो आज आपका मन और भी ज्यादा प्रसन्न रहेगा, आपके जीवन को और भी बेहतर बनाने जा रहा है। तो मेरी सलाह है कि जितने भी आपके आवश्यक काम है दोपहर बाद से करें। आपको दोपहर बाद बहुत ही बेहतर लगने जा रहा है। यदि आप प्रेम संबंधों से जुड़े हुए हैं तो आप अपने प्रेम सहयोगी से जब मिलेंगे तो आपके प्रेम संबंध में और अनुकूलता बढ़ेगी। वैवाहिक संबंधों में भी बहुत अनुकूलता बढ़ने जा रही है। कुल मिलाकर आज मेष राशि वाले जातकों का दिन बेहद शानदार है। अगली राशि की हम चर्चा करते हैं, वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातकों की भी परिस्थितियां बहुत अच्छी हैं और दोपहर बाद से और बेहतर हो रही हैं। क्योंकि अभी चंद्रमा आपकी राशि से अष्टम भाव में था, वो नवम भाव में प्रवेश करेगा दोपहर बाद से, तो मन प्रसन्न रहेगा, कार्य क्षेत्र बढ़िया रहेगा, स्वास्थ्य बढ़िया रहेगा। कुल मिलाकर आज दोपहर के बाद से समय और बेहतर होने जा रहा है।
अगली राशि की हम चर्चा करते हैं, वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातकों की के जो सितारे हैं वो दोपहर तक आपके पक्ष में बने रहेंगे। मेरी सलाह आपको यही है कि जितने भी आपके आवश्यक काम है उनको दोपहर तक जरूर कर लें। प्रेम संबंधों के हिसाब से आज परिस्थिति बेहतर है, परंतु ध्यान रखें शाम से समय थोड़ा कमजोर होने जा रहा है। अगली राशि की हम चर्चा करते हैं, वो है कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातकों का समय लगातार बढ़िया बना हुआ है, मन बेहद प्रसन्न बना रहेगा, कामकाज की स्थिति बढ़िया बनी रहेगी। कुल मिलाकर आज का दिन और कल का दिन जो रक्षाबंधन का दिन है वो आपके लिए बहुत बढ़िया मानने जा रहा है। आने वाले दो, दो दिन दोनों बहुत बढ़िया है, इसका भरपूर तरीके से लाभ उठाकर अपने आवश्यक कार्यों को तेजी से संपन्न करें। अगली राशि की हम चर्चा करते हैं, वो है सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातकों का समय आज दोपहर बाद से और बेहतर हो रहा है, क्योंकि चंद्रमा आज दोपहर बाद मकर राशि में प्रवेश करेगा। प्रातःकाल वो पंचम भाव में रहेगा, आपकी सेहत को सुधारेगा, यात्रा सुखद और लाभकारी रहेगी। और सबसे बड़ी बात, आज आपके विरोधी आपसे थोड़ा सा परेशान रह सकते हैं, तो थोड़ा ध्यान रखें। अगली राशि की हम चर्चा करते हैं, वो है कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातकों का समय बहुत अनुकूल है। आज दोपहर के बाद समय और भी बेहतर हो रहा है, तो कोशिश करें जितने भी आपके आवश्यक कार्य हैं उनको दोपहर बाद ही संपन्न करें। मन बेहद प्रसन्न रहेगा। हाँ, एक बात का ध्यान जरूर रखें, सुबह किसी से वाद विवाद या झगड़ा बिल्कुल भी ना करें। अगली राशि की चर्चा करते हैं, वो है तुला राशि। तुला राशि वाले जातकों का समय आज दोपहर तक बेहद शानदार बना रहेगा। <clears throat> कामकाज की स्थिति बढ़िया रहेगी, मन प्रसन्न बना रहेगा। कुल मिलाकर जितने भी जरूरी काम हैं उनको दोपहर तक अवश्य कर लें। अगली राशि यानी वृश्चिक राशि की बात करेंगे। वृश्चिक राशि वाले जातकों का समय दोपहर तक थोड़ा सा कमजोर है। देखिए, द्वितीय भाव का चंद्रमा घरेलू परेशानियां, अनावश्यक कामकाज में उलझा कर रखता है, परंतु दोपहर बाद जैसे ही वो मकर राशि में प्रवेश करेगा तो आपके कार्यों में तेजी आएगी, मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। तो जितने भी आपके आवश्यक कार्य हैं उनको दोपहर बाद ही संपन्न करें। अगली राशि की <clears throat> चर्चा करेंगे, वो है धनु राशि। धनु राशि वाले जातकों की राशि में चंद्रमा आज दोपहर तक प्रवेश करेगा, मन प्रसन्न बना रहेगा, कामकाज की स्थिति बढ़िया रहेगी। कुल मिलाकर दोपहर तक का समय बहुत बढ़िया है, जरूरी काम तेजी से संपन्न अवश्य कर लें। अगली राशि यानी मकर राशि की हम बात करेंगे। मकर राशि वाले जातकों की जो स्थितियां हैं वो थोड़ी सी उलझी हुई हैं, क्योंकि सितारे आपको सुबह शाम परेशान कर रहे हैं, परंतु प्रातःकाल हो सकता है आपका मन परेशान रहे, लोगों से आप वाद विवाद कर लें, परंतु दोपहर साढ़े बारह बजे के बाद जैसे ही चंद्रमा आपकी राशि में प्रवेश करेगा, मन एकदम प्रसन्न हो जाएगा, कामकाज की स्थिति बेहतर रहेगी, लोग आपकी पूछ परख करने लगेंगे, तो दोपहर बाद ही आप अपने आवश्यक कार्यों को सरंजाम दें।
अगली राशि की हम चर्चा करते हैं, वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातकों के सितारे आज दिन भर आपकी भरपूर सहायता करेंगे। जो भी कामकाज आपको करना है आज दिन में अवश्य कर लें। मन प्रसन्न बना रहेगा, कामकाज की स्थिति बहुत ही बढ़िया बनी रहेगी। यदि शासन और धन से जुड़ा हुआ कोई कामकाज आप कर रहे हैं तो उसको आप तेजी से जरूर कर लें। अगली और अंतिम राशि की हम बात करेंगे, वो है मीन राशि। मीन राशि वाले जातकों का समय बहुत बढ़िया बना हुआ है। चंद्रमा दशम भाव से एकादश भाव में बढ़ेगा तो भी आपको लाभ मिलेगा, मन प्रसन्न रहेगा, माता को लेकर बनी हुई चिंता दूर होगी, कामकाज की स्थिति बहुत बढ़िया रहेगी, प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन दोनों ही सुखद बने रहेंगे। तो आज के दिन का और कल के दिन का भरपूर तरीके से लाभ उठा लीजिए।
जी पंडित जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमसे जुड़ने के लिए इस कार्यक्रम में और इस विषय पर दर्शकों को अहम जानकारी देने के लिए। और इसी के साथ सितारों की चाल में फिलहाल इतना ही, दीजिए इजाजत, नमस्कार।